हलो फ्रेंज वल्कम तो मैं चैनल हेर सलूशन वीडियो तो सब लोगों का आपका स्वागत है मेरे चैनल पर जो लोग नए आ रहे हैं वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल का आइकन दबाएं ताकि जो भी मैं नए वीडियो डालूं उसका सेकंड टाइम मैंने बोला था दो बज़े लाइव आऊंगा बट यूट्यूब में कुछ प्रॉब्लम था जिसकी वजह से मैं लाइव नहीं आ पाया मैंने ट्राइ किया दो से तीन बार पर लाइव नहीं हो पाया आज हम करने जा रहे हैं ओला प्लैक्स जिसमें मैंने पा पानी के गुंगने पानी के अंदर ध्यान से देखेगा जैसे यह मिक्स हो जाता है अच्छे से मिक्स कर ले कोई भी जो पार्ट है वो कोई भी ड्रोप रहना नहीं चाहिए अच्छे से सारे ड्रोप इसमें अड्ड कर ले फिर उसके बाद उनको हम वहीं वेट फेर पे ही क लाइन के सर पर लगाएंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा एक टिक टॉक चैनल है जिसके लिए हम वीडियो बना रहे हैं यह इसका ब्रोशर है आप इसका स्क्रीन शोट ले ले ताकि इसमें आपको पता रख जाए हमने यूस किया है स्टेंड अलोन ट्रीट्मेंट 90 ml पानी और 15 ml ओलापलेक्स नंबर वन तो पानी में मिक्स करके गुन गुने पानी में मिक्स करके मैंने स्टार्ट करना है लगाने बालों में अच्छे से सारे सेक्षन लेने हैं और सबसे बड़ी बात यहां पे आपको इसको रूट्स पे नह कर सकते हो जरूरी नहीं है स्मूथनिंग के अंदर ही करना है अलग से भी यूज कर सकते हो इसको as a spa as a keratin spa आप चार्च कर सकते हो इसके पंदरा सो से लेके पच्छिस सो तक length के उपर depend करेगा client का length कितना लंबा है मैंने यहां पे सबसे पहले four section कर लिया है जो कि हमारे है four major section अच्छे से जब sectioning हो जाएगा तो हम करेंगे इसमें clips लगाएंगे पतले पतले section लेके बालों के और उसमें लगाना start करेंगे और ओला प्लैक्स जो कि हमने गुंगने पानी के साथ mix किया हुआ है यहां पे अच्छे से हमने बालों में लगाया मलसिफाई किया roots पे बिलकुल नहीं touch करना है roots पे नहीं लगाना है मुझे तो मैं length पे लगा रहा हूं पुरे कोई भी बाल जो है वो dry नहीं रहने चाहिए लगने के बाद जब आप लगा रहे होगे तो समझ में आएगा आपको कि यह कितना effective है यह actually क्यों लगा रहे हैं हम ओला प्लेक्स वेला प्लेक्स smart bond जो भी जितने भी प्रोडक्ट हैं और फाइबर प्लेक्स अभी शौसकाफ ने निकाला है यह सब जो प्रोडक्स हैं यह बालो को strength देते हैं strength मतलब bonds multiplier है जो हमारे बालो में bonds होते जिसको हमने break किया first cream के साथ यह bonds multiplier कर देगा बालो बालो जादा बना देगा एक्टिव कर देगा bonds maker है जो वेला प्लेक्स उला प्लेक्स smart bond है वो bonds maker है तो बालो को strength देते हैं बालो को और जादा hard thick मोटा बनाते हैं और healthy बनाते हैं ताकि बाल गिरे नहीं टूटे नहीं damage ना हो इसलिए हमने यहाँ पे ओला प्लेक्स यूज किया वेला प्लेक्स के बारे में मैं और रडी बता चुका हूँ इसका theory class भी लेने वाला हूँ within a day मैं ऐसे live आके ही वेला प्लेक्स ओला प्लेक्स का जो theory class है वो बता दूँगा आपको तो आप भ सारे बालो में अच्छे से इसको लगाया है section by section लगाते जाना है एक चीज और जिन लोगों ने अभी तक मैंने बताया था आपको मैं gifts देने वाला हूँ यह live में बताया था मैंने तो मेरे पास books हैं कुछ hair styling की books हैं और products भी हैं जो हम use करते हैं उसमें से कुछ products पढ़े हैं मेरे पास जो मैं giveaway देने वाला हूँ तो giveaway में मेरा question रहेगा वो मैं पूछूंगा इसी वीडियो के last में या कहीं भी पूछ सकता हूँ अभी मैं बताऊंगा नहीं वीडियो में कहां पूछूंगा वो question का आपको answer देना है comment करके उसमें तीन चीजे हैं उस round में अगर आप तीनों करोगे तभी आपको उसका benefit मिलेगा और जाके आपको एक surprise gift मिलेगा सबसे पहले इस वीडियो को like करना है वो question का answer देना है इसी वीडियो के comment section में बताना है और third आपको जाके वो जो हमारा question मैं पूछूंगा उसका answer जो आपने दिया होगा उसका जो result है वो मेरे Instagram प मैं announce करूंगा Instagram पे तो आप लोग जाएंगे और Instagram पे हमें follow करके और वहाँ पे वो result सुन लेंगे और उसके नाम और address पे मैं वो product जो है वो surprise जो है वो भेज दूँगा आपको तो आप वो surprise gift जो है आपको मिल जाएगा तो अभी तक हमने यूज किया है इसमें वेला प्लेक्स ओला प्लेक्स सोरी और जो स्मूथनी क्रीम था वो लगाया है हमने वेला क्रीम स्टेट एंजो मास्क के साथ मिक्स करके और यहाँ पे जैसे ही हम section by section लगाते जाएंगे आपको ध्यान रखना है कभी भी ये बालों के roots पे ना लगे तो जादा अच्छा है damage होने से बचाता है आपके लिए जो इसमें questions हैं वो मैं बताने वाला हूँ अभी थोड़ी देर में तो वेट करिए वो question का answer आपको देना है तो वो comments में से निकाल के जो हमारा एक surprise random जो एक application है वो बताएगा कि इन में से कौन lucky subscriber है जिसको वो product मिलने वाला है तो यहाँ पे अच्छे से लगाएंगे हम ओला प्लेक्स ओला प्लेक्स एक्शली सबसे महंगा product है अभी तक ना तो इतना महंगा smart bond है और ना ही वेला प्लेक्स है यह दोनों 10-12000 की range में मिल जाते हैं वेला प्लेक्स भी और smart bond भी बट जो ओला प्लेक्स है उसका जो छोट बड़ा पैक है वो 10,000 में मिलता है 10-11,000 में और जो बड़ा पैक है वो बहुत महंगा 41,000 के करीब का charge है उसका वो आपको ऐसे easily available नहीं मिलता तो यहां पर section by section क्योंकि हमने smoothening cream लगाया था तो roots के पास हमने cream लगाया वो भी damage ना हो जो highlights किया हो है वो भी damage ना हो हमारे तो इसको strength देने के लिए हम olaplex use कर रहे हैं सबसे पहली चीज़ आप लोगों को बतानी है first question सुन लीजिए जो लोग भी इस video में मेरे साथ जुड़े हुए first question है bonds कितनी तरह के होते हैं और उनके क्या क्या काम है और वो कैसे break होते हैं कौन सा bond कहां पे होता है और वो कैसे break होता है और उसका नाम क्या है first question यह है आपको comment करके बताना है और इसका जो आपको gift है वो October 15 को announce किया जाएगा 15 October को बताया जाएगा first question है bonds कितनी तरह के हैं और जो bonds है वो कैसे break होते हैं कितनी परकार के हैं और कहां पे होते हैं यह तीन चीज़े आपको बतानी है bonds के बारे में यहां पे एक मैंने shampoo मेरी fiance मेरी wife लेके आई है living proof का shampoo है जो की है मैं use करने के लिए बोला मुझे उसने perfect hair day जो की triple detox shampoo है जिसके यहां पे hard water आता है इंडिया में काफी जगा पे ऐसा है कि hard water आता है तो वो लोग living proof एक brand है उसका perfect hair day triple detox shampoo use कर सकते हैं तीन लेयर तक यह shampoo आपकी scalp को clean कर देगा तीन लेयर तक तो इसमें जितना भी आपका hard water आपके बालों में गया हुआ है वो सब को detox कर देगा यह तो यह आपको actually मेरे पास छोटा packing है मैं खुद use करने वाला हूँ अभी तक किया नहीं है इसमें लिखा हुआ है hair and scalp shampoo मलब आप hair पे भी लगा सकते हो scalp पे लगा सकते हो यूज कैसे करना है इसके पीछे लिखा हुआ है apply to wet hair leather rinse follow the conditioner use in the place of regular shampoo as needed for hard water build up removal जहां पे hard water है उसको remove कर देगा leave it for one to two minutes before rinsing एक दो मिनट के लिए रखे इसको बालों में लगा के दो मिनट के बाद rinse कर दीजे यहां पे मैंने जो straightening cream use किया था वो है wella का intense cream यह आपको दिखा रहा हूँ जिसको मैंने एंजो treatment के साथ mix किया था वन इस्टू वन के ratio के साथ अभी एक question आपका complete हो चुका है second question मैं आप लोगों से पूछने वाला हूँ जिनके दोनों questions के answer सही होंगे उनको ही वो surprise gift मिलने वाला है तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे channel को subscribe नहीं किया है जो लोग मेरे channel पे नए आ रहे हैं वो subscribe कर लें like कर दें share कर दें comment कर दें और हमारा एक page है Instagram पे और Facebook पे और TikTok पे hair solution के नाम से उसको भी follow कर लें क्योंकि यह जो questions मैं पूछ रहा हूँ इसके answers आपको देने हैं तीन चीजे करनी हैं सबसे पहले वीडियो को like करना है फिर वीडियो के निचे comment देना है जो मैं question पूछूँँगा comment देने के बाद यह जो product है आमने use किया है olaplex number one और यह है olaplex number two यह 100 ml के दो एक है bonds multiplier एक है bonds treatment वो protection भी बोलते है bonds protection जितना extra बचा है बाकी जहां पर बाद सूखे सूखे लग रहे हैं आप लगा देंगे तो मैं जो result है वो अपने instagram page पे बताने वाला हूँ कि किसको वो surprise gift मिलने वाला है surprise gift के बारे में भी बताया जाएगा आपको क्या देने वाला हूँ मैं मेरे पास बहुत सारे gifts पड़े हैं जो मैं दीरे-दीरे करके आपको send करने वाला हूँ तो एक बहुत ही अच्छे brand का serum है जो मैं आप लोगों को भीजने वाला हूँ वो है berry layer ओके यह serum है जो मैं आपको भीजने वाला हूँ hair serum for smooth, soft, shiny and classic hair post care है यह बालों के बाद में shampoo करने के बाद, conditioning करने के बाद आपको use करना होता है इसका नाम है berry layer serum का नाम है berry layer यह serum आपको मैं give away देने वाला हूँ तो जिन लोगों ने like करके comment करेगा मेरा question का answer उसको give away मिलेगा first question मैंने already पूछ लिया है वीडियो में second question मैं पूछने जा रहा हूँ तो यहाँ पे हमने Olaplex जो था वो 20 मिनट तक लगाया था अभी rinse कर रहे हैं बालों में से सारा product निकाल देंगे 20 मिनट के बाद फिर यहाँ पे लगेगा Olaplex number 2 उसको भी कुछ particular time तक रखा जाएगा जैसे ही वो भी हम rinse करेंगे 10 मिनट रखने के बाद Olaplex number 2 मैं आपको दिखा दूँगा यह है मेरे पास number 2 मैं open करके आपको दिखाने वाला हूँ इसको open कर लेंगे फिर मैं लगाऊंगा Olaplex number 2 इसकी quantity double रहेगी Olaplex number 1 से एकदम easy question पूछा है मैंने जो पहले वाला पूछा है अभी second question है कि हम जो color और chemical करते हैं तो आपने देखा मैंने Olaplex number 2 लिया उसको लगा दिया बालो में wet hair में लगा देना है और 10 मिनट तक इसको रखना है एकदम easy question पूछने वाला हूँ एकदम easy question हम जो product लगाते हैं जितने भी product यूज़ करते हैं चाहे वो color है चाहे smoothening है चाहे keratin है तो वो product कौन सी layer पे काम करता है उस layer का नाम क्या है और hair की कितनी layers होती हैं वो बताएं सबसे पहले hair की कितनी layers है और कौन सी layer पे हम product जो लगाते हैं वो काम करता है उस layer का नाम क्या है ये दो questions हैं आपको बताने हैं सबसे पहले video को like करना है फिर comment करना है फिर instagram को follow करेंगे तो मैं वहाँ पे जो इसका giveaway का जो result होगा वो मैं वहाँ announce करने वाला हूँ बट वो announce होगा October 15 15 October को because ये video चलेगा लोग देखेंगे comments आएंगे उसके बाद मैं आप लोगों को वो जो surprise gift है वो भेजने वाला हूँ surprise मैंने बता दिया already काफी अच्छा जो product मैं भीजने वाला हूँ तो यहाँ पे second number Olaplex भी लगा लिया और मैंने rinse कर रहा हूँ यहाँ पे अच्छे से rinse कर लेना है सारे बालों में इसे निकाल लेना है Olaplex को निकाल लेंगे और फिर उसके बाद dryer करके अपना statement करना है क्योंकि यह smoothing वाले hair हम बालों को straight करेंगे, neutralizer लगाएंगे देन उसके बाद post care लगाके घर बेज़ देंगे 24 गंटे के बाद फिर hair wash करेंगे तो client को smoothing के अंदर Olaplex, Velaplex कैसी use करते हैं वो यहाँ पी use किया जाता है after first cream hair wash आज के लिए इतना ही फिर मिलता हूँ next video में तब तक मेरे साथ बने रहें और मुझे मेरे वीडियो को share कमेंट करके बताते रहें कि आपको वीडियो कैसा लगा बाई बाई अला हाफिस फिर मिलते हैं